उसमें खुशी नहीं है जिन्दगी में बड़ा होकर खुश बनना चाहिए काम वो करना चाहिए दो चीज जो आपको खुश करे और जो आप जिससे आप समाज में राष्टर में कुछ योगदान दे पाए और जब आप वो करेंगे न तो पैसे आएंगे ये मच सोचना की नहीं आएंगे जिस चीज में खुशी मिलती है उस चीज को करने से जिस तर पे आप पहुंचते हैं happiness leads to success success doesn't necessarily lead to happiness सफलता आपको खुश कई बार नहीं वनाती लिकिन खुशी आपको कई बार सफल कर देती है एक लड़का छे साल का चुपचा बैठा हुआ था टीचर ने उस बच्चे की आँख में आँख मिलाई ये बेटा तुमने जवाब नहीं दिया बड़े होके क्या बनना चाहते हूँ उस लड़के ने का मैडम बड़े होके मैं हैपी बनना चाहता हूँ हैना हैपी बनना चाहता हूँ तो स्टूड़न ने टीचर ने स्टूड़न से कहा बेटा मुझे लगता है कि तुम्हें सवाल समझ में नहीं आया बच्चे ने टीचर से कहा मैडम मुझे लगता है आपको जिंदगी समझ में नहीं आई क्योंकि अगर आपको जिन्दगी समझ में आती तो आपको पता लगता कि बड़े होके हमको क्या बनना चाहिए हैपी और अगर डॉक्टर बनने से आप हैपी रहकर समाज में योगदान दे पाए तो डॉक्टर बनना चाहिए अगर इंजिनियर बनके आपको हैपी रहकर आप योगदान दे पाए तो इंजिनियर बनना चाहिए अगर लॉयर बनके आप हैपी रहते हुए योगदान दे पाए तो लॉयर बनना चाहिए अगर आप टीचर बनके हैपी रहते हुए योगदान दे पाए तो आपको टीचर बनना चाहिए मैंने यह सब छोड़ के यह क्यों किया? क्योंकि जो मैं कर रहा था वो मुझे happiness नहीं दे पा रहा था मुझे बहुत मैं बहुत अच्छी तरह से अपने रिम्मेदारियों को निभा पा रहा था एंजिनियर के इसाब से I was very good मैं टॉपर रहा चुका हूँ यूनिवस्टी में ऐसा नहीं कि दाल नहीं पकी तो ये बन गया ऐसा बिलकुल नहीं सोचने आप लोग बिलकुल नहीं सोचने जी इसको कुछ मिला नहीं बचा रहा है उसमें खुशी नहीं है जिन्दगी में बड़ा होकर खुश बनना चाहिए काम वो करना चाहिए दो चीज जो आपको खुश करे और जो आप जिससे आप समाज में राश्टर में कुछ योगदान दे पाए और जब आप वो करेंगे ना सफलता आपको खुश कई बार नहीं वनाती लेकिन खुशी आपको कई बार सफल कर देती है आपको मैं अपना उदारन बताता हूँ 25-26 साल से मैं कर रहा हूँ पिछले 5 साल 6 सालों में इस सोशल मीडिया में जो मैं काम कर रहा हूँ उसको बहुत ज़्यादा ऊपर उठा लिया लेकिन ये जब नहीं उठा था ना तब भी मैं खुश था क्योंकि जो कर रहा हूँ से बहुत ज़्यादा खुशी मुझे मिलती है और देखिए जिस चीज मैं खुश हूँ उससे आज कहां तक पहुँच गया सोडिया जी यहां आपके पास बुलने के लिए मुझे बुलाया है क्यों क्योंकि मैंने वो चुना जिसमें मैं खुश रह सकूँ जिसमें मैं योगदान दे सकूँ और सफलता बाइप्रोड़क्त है जी आज आएगी if you choose something that you love, you're passionate about and something that you can contribute achievement will follow as a